यहाँ एक सुरंग है, बहुती हितिहासिक सुरंग है जो हस्तिनापुर से डारेक्ट यहाँ रामरा जाती है, जिससे वो कौर्वो की मा गंधारी जी उस सुरंग से होकर यहाँ का इसनान करती थी हैलो दोस्तों कैसे आप सब लोग, मैं आश्या करता हूँ कि आप अच्छे होंगे, बहतर होंगे, मैं आपका फैजल भी एक न्यू व्लॉक के साथ, तो दोस्तों मैं आज पिर आचुका हूँ बड़ी इतिहासिक जंगा पे, तो दोस्तों जहाँ मैं आज आया हूँ, वहाँ कौरवो की मा, गंदारी नहने के लिए आया करती थी, जो कि उनका वो स्विमिंग पूल और गहाट है, ये जंगा, जिला मुझफर नगर, जिला मेरट की सीमा पर पड़ता है, जो कि छोटा सा गाओ, राम राज है, तो दोस्तों हम इस जंगा को एक्स्प्लोर करेंगे, तो कौरवो की मा, गंदारी नहने के लिए आया करती थी, तो उस गाट में जो पानी जाया करता था, वो यहां से जाया करता था, आप देश सकते हैं, तो यहां के स्तानी लोग बताते हैं, यहां से जो बिल्डिंग है, यह से पहले कोई एक नदी हुआ करती थी, जो इस वक्त म जिनापुर से डारेक्ट यहां रामरा जाती है जिससे वो कौर्वो की मा गंधारी जी उस प्रंग से होकर यहां इसनान करती थी आने के बाद अब चलते हैं इसको एक्स्प्लोर करते हैं और दोस्तों आप देख सकते हैं इसके दोनों साइड में आप जो दीवार देख रहे हैं वो लखोरी इटो से बनी है और इस साइड बे आप देख सकते हैं देख भी रहे होंगे जितनी भी इतिहासिक जो जंगा बनी हुए चिनी हुए दिवारे वो लखोरी इटो से है जो की चार सेपाई-चार साल तक पुरानी जो इटे हैं ये हैं और आप यह जो पेड़ देख रहे हैं, यह पेड़ कुछ रहे हैं बोग में दीवार को और कटी है फिर भी पेडा लगी में वन आुदू हसे दिजाईब। आप यह जो रफटा दे रहे थे इसके दोनों साइड में आप देख सकते हैं मिनार चाइप का बोलते हैं और उसके उपर यह जो ठूटा हुआ है यहां एक गुम्बद की तरह कुछ ना कुछ फोया करता था आप देख सकते हैं उस वक्त में यहां धीप जलते थे रात साम के समय है रात के समय में दीप यह देख सकते हैं और यह तोट चुगा है यह भी लखोरी इटो से चिला हुआ है और आप देख सकते हैं सूर्खी सिमिट नहीं है सूर्खी आप देख सकते हैं इसमें और वो उस साइड भी है आप देख रहे होंगे तो यह पूरी बो जंगा है जो घाट है जहां और उनकी माँ गंधारी नहने के लिए आया करती थी उस वक् पहड़ी आए वहां से पानी नहीं करता था पानी साइड से आया करता था वहां बैठने के लिए और वह सूरंग हो भी हम आपको दिखाएंगे यह लगबग महभारत पालीन के समय की यह समय का यह घाट है आज से लगबग चार यार से पांचार साल तक का पुराना यह इस वक्त बंद हो चुकी है और यहां के स्तानिय लोग कहते हैं कि इसमें साप ज़्यादा पाये जाते हैं तो इसलिए यहां जाना वना है और गवर्मेंट ने भी इसमें बैंड कर दिया है और दोस्तों यहां से ही कौर्वो की मा गंदारी जी हस्तीनापुर से डारेक यहां आती थी और इस घाट में सतनान क्या करती थी और आप देख सकते हैं यह जो तूटी यह पहड़ी थी महां से लेकर और यह तक यह तीन चार पहड़िया और होगी और यह लगबद 10-12 फिट यह गहरा है आप देख सकते और इसी तरीके से ये पहडिया यहां पाई जाती है और ये जो रामराज है वो खीनापूर है ये बड़ा इतिहासिक जंगा है आप देख सकते हैं चारों तरफ ये पहडियां है तो इसका कुछ यही इतिहास है अब उपर चलेंगे और इसको व्यू दिखाएंगे आपको उपर से कैसा दिखता है ये बाहर से तो दोस्तो आईए हमारे साथ तो दोस्तो मैं उस घड़ से अब उपर आचुका हूँ आप देख सकते हैं ये जो थम देख रहे हैं ये चारू तरफ है ये भी इसी जंगे का थम है और ये तूटा हुआ है इसके उपर एक गुंबद जैसा डिजाइन होगा आप देख सकते हैं दूसरा वो है तीसरा उस कौने पे है और चौता वो देख रहे हैंगे लाश्ट में अब इसका आपको आवरीव दिख रहा होगा ये कितनी गहरी है जब हम नीचे थे जब आपको पता नहीं लग रहा था और वो की माती गंधारी उनका एक सनांग घाट था मगर अब आपको दिख रहा होगा ये कितना गहरा है लगबख 12-15 पिट ये गहरा होगा और ये पहडिया और भी नीचे है अभी बताया गया है किसमें कुछ दिन पहले ही मिट्टी यहां से हटाई गई है और पहले है पूरा पूरा कच्रा करके इसको बढ़ दिया गया था और ये और भी गहरा हो सकता है और आप देख सकते हैं एक दुआर ये है जो पहडिया है जो जहां से नीचे जाते थे और इसके चारो तरफ ये पहडिया है इसका यही कुछ इतिहास है और यही ओवर विई है हमने आपको ये पूरा अच्छे से एक्सप्लोर कराया है और य पैडिया उतरने के लिए ती इस धाट के अंदर और महां से वह पानी आया करता था तो दोस्तो इस वीडियो में हमने इसका कुछ इतिहास बताया यह अच्छे से एक्स्प्लोर कराई जंगां गर दोस्तों यह मेरी वीडियो आपको अच्छे लगती है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें मिलते हैं सी नेक्स वीडियो के साथ जब तक के लिए इस्टेट यून